नमस्कार दोस्तों, welcome to swing trade. आज हम बात करेंगे clean science and technology company के बारे में। स्टॉक का एनालिसिस करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, आज के दिन में और एक वीडियो भी चैनल पे पोस्ट किया हुआ है, तो उस स्टॉक को जाके जरूर देख लीजिएगा, जो कि वो स्टॉक में अगर हम दस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करके चलते हैं बहुत बड़ा वेल्थ बन सकता है उसमें। वो वीडियो भी जाके जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। अभी अगर देखेंगे इस स्टॉक के बारे में जो कि क्लीन साइंस है, clean science and technology, इसका आईपीओ कुछ दिन पहले आया था, जो कि जुलाई में आया था। इसका आईपीओ, आईपीओ में बहुत बढ़िया सा सब्सक्रिप्शन देखने को मिला था। और यहाँ पे अगर हम बात करेंगे आईपीओ आया था 900 पर इक्विटी शेयर पे हिसाब से आईपीओ आया था और ओवर सब्सक्रिप्शन देखने को भी मिला था। अगर कंपनी में देखेंगे तो यहाँ पे आईपीओ के दिन में भी एक बहुत बढ़िया सा गेन देखने को मिला था, जो कि 98% लिस्टिंग गेन भी देखने को मिला था। जिनको आईपीओ मिला था तो उनको 98% का गेन भी देखने को मिला। तो इस हिसाब से कंपनी के बारे में अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे जो कंपनी है केमिकल इंडस्ट्री के साथ में जुड़ा हुआ है और कंपनी 2003 को इनकॉर्पोरेटेड हुआ था। और कंपनी के बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे कंपनी का मेनली जो यहाँ पे बिजनेस मॉडल है केमिकल्स स्टॉक है, और इसके साथ में 69% का जो रेवेन्यू आता है यहाँ पे एक्सपोर्ट होता है आउटसाइड इंडिया। और इसके साथ में उनका जो कस्टमर है यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे बिनती ऑर्गेनिक्स है और एसआरएफ है, यहाँ पे जेनेक्स लैबोरेटरी है, यहाँ पे ये सारे कस्टमर है। और कंपनी जो है यहाँ पे इंडिया के साथ में यहाँ पे ओवरसीज मार्केट में भी इनका बिजनेस है, जो कि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे चाइना है, यूरोप है, यूएसए है और उसके साथ में कोरिया, ताइवान, जापान, ये सब कंट्री में इनका सप्लाई भी होता है। उसी के साथ में यहाँ पे अगर हम देखेंगे एक चीज़, कंपनी का अगर मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 22,000 करोड़ का मार्केट कैप है और स्टॉक का पी अभी भी एक प्रीमियम पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है 102 पे। और अगर आरओसी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 60% का आरओसी है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। उसके साथ में अगर हम बात करेंगे डेट के बारे में, कंप्लीट डेट फ्री कंपनी है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं स्टॉक का ऑल टाइम हाई 2700 पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा था, अभी 2100 पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। तो कौन सा जगह पे हमें बाई करना है वो भी हम बात करेंगे, इसका टारगेट क्या होना चाहिए उसके बारे में भी बात करेंगे। अगर इसी हिसाब से अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं तो यहाँ पे दिसंबर का क्वार्टर में 181 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला है, जो कि सेल्स में सबसे हाईएस्ट सेल्स देखने को मिला है। तो इस हिसाब से अगर हम नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, नेट प्रॉफिट 58 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि नेट प्रॉफिट भी सबसे हाईएस्ट देखने को मिला है। यहाँ पे 42 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, उसके साथ में 54, उसके साथ में 49, इसी हिसाब से नेट प्रॉफिट भी ग्रोइंग होते जा रहा है। अभी 58 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। अगर लास्ट चार क्वार्टर को अगर हम यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 219 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। लास्ट चार क्वार्टर में अगर हम देखते हैं यहाँ पे सेल्स के बारे में 614 करोड़ का सेल्स भी देखने को मिला है, सेल्स भी सबसे हाईएस्ट देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे रिजर्व के बारे में, 638 करोड़ का रिजर्व भी देखने को मिला है। तो इस हिसाब से प्रमोटर का होल्डिंग की अगर बात करेंगे, यहाँ पे प्रमोटर यहाँ पे 78% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। तो यहाँ पे एफआई के पास में फाइव परसेंटेज होल्डिंग है और पब्लिक के पास में ट्वेल्व परसेंटेज होल्डिंग है और डीआई के पास में फोर पॉइंट टू परसेंटेज का होल्डिंग है। तो पब्लिक के पास में अगर हम बात करेंगे ट्वेल्व परसेंटेज से फोर परसेंट अगर निकल जाता है तो यहाँ पे एट परसेंटेज का होल्डिंग जो है पब्लिक के पास में है। तो इस हिसाब से लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 1.21 परसेंटेज का तेजी देखने को मिला था, जो कि स्टॉक क्लोजिंग हुआ था 2091 पे। और स्टॉक में अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 39 40 परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया, जो कि two lakh eleven thousand quantity यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ था। 84,000 क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया, जो कि बेहतरीन डिलीवरी हम इसको मान सकते हैं। तो इस हिसाब से अगर हम चार्ट पैटर्न देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है स्टॉक। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे सपोर्ट के बारे में, स्टॉक बिल्कुल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे अभी भी स्टॉक अभी उस हिसाब से अभी इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास में चल रहा है। तो यहाँ पे ये जो पहला सपोर्ट था, यहाँ पे ये पहला सपोर्ट था, ये सपोर्ट को ऑलरेडी ब्रेक करके तो ये नेक्स्ट सपोर्ट तक स्टॉक आ चुका था। तो यहाँ पे तो इसके हिसाब से स्टॉक उसी रेंज पे ही अभी ट्रेड हो रहा है। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो आपको बिल्कुल पैनिक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि क्वालिटी स्टॉक है, उसके साथ में बिजनेस मॉडल भी बहुत बेहतरीन है और कंपनी का प्रॉफिट भी हमेशा ग्रो ग्रोथ होते जा रहा है। ऐसा नहीं कि प्रॉफिट आपको दो तीन चीज़ जो है ना कम्प्लीटली आपको फोकस देना है। कोई भी स्टॉक को आप बाय करेंगे तो उसका आर ओ सी एबव फिफ्टीन होना चाहिए, बेहतरीन होना चाहिए। उसके साथ में डेट फ्री कंपनी हो या तो फिर डेट अगर है वो कंपनी में तो फिफ्टी परसेंट से कम होना चाहिए। तो उसके साथ में स्टॉक एक मार्केट लीडर भी होना चाहिए, उसके साथ में प्रमोटर होल्डिंग भी एक बढ़िया होना चाहिए। ये सारा चीज़ अगर आप देख के कोई भी स्टॉक में एंट्री लेते हैं, आपको Stock market में कभी भी लॉस नहीं होगा, ठीक है। उसके साथ में बाइंग कौन सा रेंज पे करना है वो भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कोई भी स्टॉक है तो हमेशा ओवर वैल्यू स्टॉक में एंट्री नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। तो स्टॉक को एक हमेशा कोई भी स्टॉक हो तो उसका एक बाइंग प्राइस जरूर होता है। तो मैंने हमेशा मेरे चैनल पे मैंने हमेशा उस चीज़ का जिक्र किया था, जब Stock market में बहुत बड़ा तेजी देखने को मिला था उस टाइम पे मैं हमेशा आपको बोल रहा था बजाज फाइनेंस हो, बजाज फिनसर्व हो, कोई भी स्टॉक हो, वो हमेशा 200 डे मूविंग एवरेज को जरूर रिस्पेक्ट करता है, क्योंकि ये large cap blue chip stock है। एशियन पेंट्स हो, बर्जर पेंट हो, हिंदुस्तान यूनिलीवर हो, कोई भी कंपनी हो, डी मार्ट हो, चाहे कितना बढ़िया सा स्टॉक क्यों ना हो जाए, वो कभी ना कभी ऐसा सिचुएशन जरूर आता है जहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में स्टॉक जरूर आके एक बार सपोर्ट लेता है। बिल्कुल अभी ऐसे ही सेम टाइम पे ऐसे ही चल रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम ये स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, ये स्टॉक में अगर आप swingtrading के लिए लेना चाहते हैं, मेरे हिसाब से एक बेहतरीन आपको एक अपॉर्चुनिटी है। तो इस लेवल पे आप बाय करके चल सकते हैं यहाँ पे, जो कि टू थाउजेंड का लेवल है। तो इस लेवल पे अगर आप बाय करके स्टॉक को लेके चलते हैं तो यहाँ पे ये जो टारगेट रहेगा टू डबल सिक्स थ्री तक आप टारगेट लेके चल सकते हैं, जो कि थर्टी फोर परसेंटेज का गेन आपको देखने को मिल सकता है। एक बेहतरीन स्टॉक है, तो इसमें कोई हमें पैनिक होने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। तो अभी फिलहाल आईपीओ आया है, आईपीओ में बहुत बढ़िया सा पार्टिसिपेशन देखने को मिला था, ओवर सब्सक्रिप्शन में ही हुआ था।
तो यहाँ पे मेरे हिसाब से ऑलमोस्ट बटन बन चुका है स्टॉक का। तो यहाँ पे अगर आप इसमें इस लेवल पे बाय करके चलते हैं जो कि 2000 का लेवल है, तो यहाँ पे अगर आप बाय करके चलेंगे, इसका जो टारगेट लेके चलेंगे टू डबल सिक्स थ्री तक का टारगेट लेके चलेंगे, तो इसका जो थर्टी फोर परसेंटेज का गेन है आपको ऑलमोस्ट सिक्स मंथ्स में ये आपका गेन अचीव हो सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। एक बेहतरीन स्टॉक के साथ में अगर आप ट्रेड करते हैं, अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं, तो आपको बिल्कुल कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। ये स्टॉक में सिक्स मंथ्स टाइम देंगे, थर्टी फोर परसेंटेज का गेन मिल सकता है, ठीक है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहते हैं तो भी एक बेहतरीन स्टॉक है, इसमें बिल्कुल आप लॉन्ग टर्म के लिए भी अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं फ्रेंड्स। लेकिन कोई भी स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपका खुद का एनालिसिस जरूर कर लीजिए, उसी बेसिस पे आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है। और दूसरी बात है, कोई भी स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ना, तो उसमें ऐसा होना चाहिए स्टॉक में मैक्सिमम फाइव परसेंट तक इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। अगर आपका स्मॉल कैप स्टॉक है, मैक्सिमम थ्री परसेंट तक कर सकते हैं, टू परसेंट तक कर सकते हैं। अगर ब्लू चिप स्टॉक है उसमें मैक्सिमम फाइव परसेंट तक कीजिए। तो इससे अगर स्टॉक में पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करके रखेंगे, आपको Stock Market में इतना बड़ा लॉस नहीं होगा, ठीक है। तो आपको पोर्टफोलियो भी जरूर डाइवर्सिफिकेशन रखना है, तो उस हिसाब से क्वालिटी स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में रखना है, तो उस हिसाब से आपको बिल्कुल भी Stock Market में लॉस नहीं होगा। थर्टी फोर्टी परसेंट गेन लेना Stock Market में इतना बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। अगर हम अपना पोर्टफोलियो को सही टाइम पे एंट्री लेते हैं, सही टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, तो थर्टी फोर्टी परसेंट का गेन हमें इजीली अचीव हो सकता है। लेकिन उसमें करना क्या होगा, जब मार्केट करेक्शन होता है तो उसी रास्ते में हमें गुजरना होगा। वो जो साइकिल होता है ना, उस साइकिल में हमें बिल्कुल पार्टिसिपेशन करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं हो सकता है कि आप जब तेजी आ रहा है, तेजी में आप माल बेच के निकल गए, जब मंदी मंदी आएगी तो मंदी में आप खरीद लेंगे, ऐसा कभी भी होता नहीं है। अक्सर हम सोचते जरूर ऐसा है, होता ऐसा होगा, लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि मार्केट में कभी ना कभी ऐसे होता है जो कि हमारा माल कंसोलिडेशन में जरूर रहेगा, ठीक है। हम कोई भी स्टॉक को बाय करते हैं, बाय करने के बाद में वो स्टॉक में जरूर टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट नीचे आ सकता है, लेकिन उसी फेज में हमें होल्ड करना चाहिए। अगर हम होल्ड नहीं कर सकते Stock Market में, हम फिर बहुत बढ़िया सा गेन Stock Market से नहीं ले सकते। ये चीज़ हमें बिल्कुल गांठ बांध के रखना पड़ेगा। अगर हमें ये चीज़ का समझ में आ जाएगा तो हमें Stock Market से कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लगातार कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस के साथ में बढ़िया सा गेन ले सकते हैं। मैं हमेशा swingtrade करता हूँ, आज swingtrading मैं आपको हमेशा इस चीज़ का एक भरोसा देना चाहता हूँ। Stock Market में अगर आप ये जो Stock Market में जो मंदी आता है ना, उस टाइम पे अगर आप बाय करेंगे तो आपको बढ़िया सा मुनाफा होगा। लेकिन फिर भी अगर आपके पास में सरप्लस मनी नहीं है, आपने पूरा इन्वेस्टमेंट करके रखे हुए, तो इसी दौर में आपको होल्ड करना पड़ेगा Stock Market में। अगर स्टॉक को आपने लॉस में सेल कर दिए तो फिर Stock Market में आपको बहुत बड़ा लॉस होगा, आप बहुत बड़ा मुनाफा Stock Market से नहीं गेन कर सकते हैं। हाँ, जरूर ऐसा हो सकता है कोई एक साल में आपको ट्वेंटी परसेंटेज का गेन आएगा, कोई एक दूसरा साल में आपको फिफ्टी परसेंटेज का गेन आएगा, तो ओवरऑल थर्टी टू फोर्टी परसेंट का गेन आपका ओवरऑल ही जरूर हो जाएगा, ठीक है। इस चीज़ का आपको बिल्कुल ध्यान में रखना पड़ेगा। ऐसा अगर आप कंसिस्टेंटली सोचेंगे कि नहीं नहीं मेरा ये तो फोर्टी परसेंट गेन तो मेरा नहीं हो पाया, थर्टी परसेंट तक गेन नहीं हो पाएगा, ऐसा कभी होता नहीं है, ठीक है। अगर अक्सर हम सोचते जरूर ऐसा है, लेकिन ऐसा कभी होता नहीं है। किसी साल हमको ट्वेंटी परसेंट का गेन मिलेगा, किसी साल हमें थर्टी फाइव परसेंट का भी गेन मिल सकता है, फिफ्टी परसेंट का भी गेन मिल सकता है। तो ओवरऑल जो है थर्टी टू फोर्टी परसेंट जरूर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में जरूर शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो में।